CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम class 6 मैथमेटिक्स का Chapter 14, जिसका नाम है Practical Geometry, उसकी exercise 14.1 डिस्कस करेंगे। इसमें पहला क्वेश्चन है draw a circle of radius 3.2 centimetre. तो 3.2 सेंटीमीटर के रेडियस का एक सर्किल आपको ड्रॉ करना है। तो चलिए उसे कर लेते हैं। अब हम कंपास का मेजरमेंट लेंगे, उसके लिए इस तरह से हम स्केल रख लेंगे और जो हमारा कंपास है इसका जो पॉइंटर है, ये पिन वाला हिस्सा, इसको रखेंगे हम ज़ीरो पे, ठीक है। और उसके बाद इस पेंसिल को एडजस्ट करेंगे कहाँ तक, 3.2 तक जाना है ना, तो 3, ये हमारा 3 है और 3 के बाद जो छोटी लाइन है तो वो दूसरी वाली जो छोटी लाइन है वहाँ तक ले जाना है, 3.2। ये हमारा मेजरमेंट हो गया। अब जो सर्किल बनाना है उसका हम सेंटर मार्क करेंगे। तो कोई भी हम सेंटर कहीं पर भी मान सकते हैं, जैसे हमने यहाँ पर ये मार्क कर लिया, इस सेंटर का नाम दे देंगे, ये कौन सेंटर है, ओ है, ठीक है। अब इस ओ वाले सेंटर पे हम पिन रखेंगे और सर्किल ड्रॉ करेंगे। इस तरह से हम ऐसे घुमाते हुए जाएंगे और ये हमारा सर्किल बन गया। अब सर्किल आपको एक बार में बनाना है क्योंकि इधर से पेंसिल उठ जाती है ना, तो फिर वो सही से नहीं बन पाता। अब यहाँ पर मेरे में थोड़ा ऊपर कैमरा है इसलिए सही से हाथ नहीं पहुंच पा रहा है, तो पेंसिल इसलिए उठ गई, अदरवाइज एक बार में पूरा बनाया जाता है। अब एक लाइन आपको खींच देना कहीं पर भी, मतलब आप यहाँ से लेके यहाँ, यहाँ कहीं पर भी आप एक लाइन ऐसे खींच दो कि जो सर्किल की जो सरफेस है, जो उसका सरकमफ्रेंस है, उस पर टच करना चाहिए। जैसे ये हमने यहाँ इस तरह से मिला दिया। अब ज़रूरी नहीं कि आपको यही लाइन बनानी है, आप यहाँ से लेके यहाँ बना सकते हो, यहाँ बना सकते हो, कहीं बना सकते हो। बस इस लाइन बनाने का मकसद ये है कि ऐसे हम यहाँ पर थोड़ा सा एरो भी दिखा सकते हैं, ना भी दिखाओगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर लिख के हम बता देंगे कि रेडियस कितना है, ये है 3.2 सेंटीमीटर। तो ये हमारा हो गया पहला आंसर। अब स्टेप की बात करें तो देखो यहाँ पर क्वेश्चन हमको स्टेप लिखने को कहा तो नहीं है, इसलिए मैं लिखाता भी नहीं। अगर आपके स्कूल में लिखाया जाता हो या आप लिखना चाहो तो स्टेप लिख देना। तो ये स्टेप्स हैं, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो या वीडियो पॉज करके आप नोट डाउन कर सकते हो। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, with the same centre O draw two circles of radii 4 centimetre and 2.5 centimetre. पहले समझ लेते हैं रेडियाई क्या है। रेडियस तो जानते हो, रेडियाई का मतलब क्या है, जब एक से ज्यादा रेडियस की बात होती है तो हम कहते हैं रेडियाई। जैसे एक बुक की बात हो, एक किताब की बात हो, हम कहते हैं बुक। एक से ज्यादा किताब हो तो हम क्या कहते हैं, बुक्स, एस लगाते हैं। उसी तरीके से एक रेडियस यानी एक है तो हम रेडियस कहेंगे, एक से ज्यादा है तो हम रेडियाई कहेंगे। ये प्लूरल है रेडियस का। तो सेंटर हमारा एक ही रहेगा, उसी से दो सर्किल हमको बनाना है। तो चलिए बना लेते हैं। तो पहले हम क्या करते हैं, एक सेंटर मार्क कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम चलिए मार्क कर लेते हैं, ये सेंटर है, सेंटर का नाम दे देते हैं ओ। तो इसी सेंटर से दो सर्किल बनाना है, एक 4 सेंटीमीटर का, दूसरा 2.5 सेंटीमीटर का। तो चलिए पहले 4 सेंटीमीटर वाला बना लेते हैं। जैसे मैंने बताया तो उसी तरह से आपको करना है। जो पॉइंटर है वो आपका जीरो पे होगा, जीरो पे हमने रख लिया। अब ये कहाँ तक ले जाएंगे, एग्जैक्ट 4 सेंटीमीटर है तो 4 तक ले जाएंगे, ठीक है। अब इस पॉइंटर को हम इसी पॉइंट ओ पे रखेंगे और सर्किल बना देंगे।
यह हमारा circle बन गया। अब एक बार फिर से मेजरमेंट लेंगे, इस बार कितना लेना है, 2.5 सेंटीमीटर। तो इस तरह से हम पॉइंटर फिर से 0 पे रखेंगे और ये कहाँ तक ले जाएंगे, ये देखो हमारा 2 है, उसके बाद जो छोटी छोटी लाइन है उसको गिनेंगे, 4, 4 के बाद ये 5, 2.5 यहाँ पर आएगा, बिल्कुल 2 और 3 के बीच में, ठीक है। यह हमने मेजरमेंट ले लिया। अब चलिए फिर से सेंटर हमारा वही रहेगा, इसीलिए उसी सेंटर पे हम कंपास फिर से रखेंगे और circle ड्रॉ कर देंगे। यह हमारा दूसरा circle भी बन गया। अब इस तरह से एक लाइन बनाएंगे हम, ये बड़े वाले circle तक ले जाएंगे, यहाँ ऐसे एरो लगा देंगे। ये बड़ा वाला circle हमारा कितना था, 4 सेंटीमीटर का था। और इस तरह से छोटे वाले circle के लिए बना देंगे आप, यहाँ से लेके यहाँ तक ऐसे बना देंगे। ये एरो हमने लगा दिया और ये कितना है, 2.5 सेंटीमीटर। तो सेकंड वाला आंसर भी हमारा हो गया। अब क्वेश्चन नंबर 3 में हमसे क्या कह रहा है, draw circle and any two of its diameter. एक circle बनाने हैं, उसके कोई से भी दो डायमीटर आपको बना लेने हैं। तो पहले इतना काम कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। अब ये जो circle बनाएंगे उसके लिए हमको मेजरमेंट लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमको साइज नहीं दिया कि इतने सेंटीमीटर का बनाओ या उतने सेंटीमीटर का बनाओ। तो अपने हिसाब से हम कंपास को एडजस्ट कर लेंगे, जितना बड़ा आपको बनाना हो, छोटा बनाना हो, बड़ा बनाना हो, ठीक है, उस हिसाब से आप सेट कर लो। तो यहाँ पर कहीं हम सेंटर मान लेते हैं, ये सेंटर हमारा ओ हो गया। इस पॉइंट पर हम पॉइंटर ऐसे रख के circle बना देंगे। ये circle बन गया। आगे क्या करना है हमको, इसके कोई से भी दो डायमीटर आपको बना लेने हैं। अब डायमीटर क्या होता है, circle के सरफेस पे किसी पॉइंट से आप एक लाइन बनाना शुरू करो इस तरह से कि वो सेंटर से होते हुए दूसरी तरफ निकल जाए, कहीं से भी, यहाँ से यहाँ बना लो, यहाँ से वहाँ बना लो, यहाँ से यहाँ बना लो, बस ये है कि वो लाइन जो बनेगी वो सेंटर से पास होते हुए जानी चाहिए, ठीक है। तो चलिए एक लाइन हम बना लेते हैं, यहाँ से circle के सरफेस से सेंटर से होते हुए यहाँ बन गई। इसका नाम दे देते हैं, जैसे ये जो पॉइंट है हमारा ए है और ये जो पॉइंट है हमारा बी है, ठीक है। इस तरीके से दूसरा कोई डायमीटर बना लो, कोई से बना सकते हो, यहाँ यहाँ कहीं से भी बना सकते हो। तो चलिए हम ये एक बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ सरफेस से शुरू होगा, सेंटर से होते हुए दूसरी तरफ निकल जाएगा यहाँ तक। ये हमारे क्या है, दोनों डायमीटर है। इसका भी नाम दे देते हैं, ये हमारा सी हो गया और ये डी हो गया। आगे इसमें क्या कह रहा है, if you join the ends of this diameter what is the figure obtain. अगर इस डायमीटर के हम एंड्स को मिला दें तो कौन सी फिगर बनेगी। एंड्स का मतलब क्या है, जैसे मैं रफ में बनाऊं, इसको आपको बनाना नहीं है, समझाने के लिए बता रहा हूं। जैसे ये हमारा डायमीटर है, तो डायमीटर का ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा दोनों एंड कहलाएगा। तो ये जो हमने बनाया हुआ है फिगर, इसमें ये ए एक एंड है, दूसरा बी एंड है, तीसरा सी और डी, ये सब डायमीटर के एंड्स हैं। यानी डायमीटर जहां से शुरू हो रहा है, जहां खत्म हो रहा है, दोनों शुरू वाला और खत्म वाले दोनों पॉइंट को हम एंड्स कहेंगे, ठीक है। इनको मिला देना है, तो चलिए हम मिला लेते हैं। कैसे मिलाएंगे, जैसे ए और सी को आपस में मिला लेते हैं, ये हमारा मिल गया। बी और डी को मिला लेते हैं, ये हमने मिला लिया। फिर ए और डी को मिला सकते हैं, तो ये जो A B C D A ends हैं, तो ए को बी से मिला लो, ए को सी से मिला लो, ए को डी से मिला लो, इस तरह से करते हुए जाना है हमको, ठीक है। तो सी और बी को आपस में मिला लेते हैं, यह हमने एंड्स को मिला लिया। तो कौन सी फिगर ये बनेगी, ये जो फिगर बनेगी उसे हम कहेंगे क्वाड्रिलेटरल, क्योंकि इसके फोर साइड्स हैं। इसी बात को आपको यहां लिख कर बता देना है, तो यहां हम लिख देंगे a quadrilateral is formed when we join the ends of these diameter. इतना हमको लिख देना है। क्या इतना काफी है? क्वाड्रिलेटरल कई टाइप के होते हैं, यानी रेक्टेंगल भी है आपका, स्क्वायर भी है, तो आपको ये भी बताना पड़ेगा कि ये कौन सा है, रेक्टेंगल है या स्क्वायर। तो ये जो ए डी बी सी बना है ये क्वाड्रिलेटरल तो है, लेकिन क्या ये रेक्टेंगल है या स्क्वायर है, इसको कैसे पता करेंगे? उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ये देखो इसके डायगोनल, ये जो हमारा फिगर बना हुआ है उसके जो डायगोनल है यानी ए बी और सी डी, क्या ये बराबर है? अगर ए बी और सी डी बराबर होंगे और एक दूसरे को कट कर रहे हैं तब हम कहेंगे कि एक रेक्टेंगल है। और ये तो हम जानते हैं कि ए बी और सी डी क्या है, डायमीटर है, और diameters आपस में इक्वल होते हैं। एक सर्किल का जो डायमीटर होगा, कोई से भी डायमीटर बना लो, वो सब इक्वल ही होंगे। यानी ए बी और सी डी ये इक्वल है और ए बी सी डी क्या है, इस क्वाड्रिलेटरल के डायगोनल्स हैं। तो हम कह सकते हैं ये हमारा रेक्टेंगल है। लिख कर कैसे बताएंगे, चलिए वो देख लेते हैं। हम लिखेंगे कि जो हमारा ए बी है वो इक्वल होगा किसके, सी डी के। ऐसा क्यों कह रहे हैं, because, ये बिकॉज का सिंबल है, because diameters of same circle, उसी सर्किल के डायमीटर है, इसीलिए ए बी और सी डी आपस में इक्वल हैं। एंड इसके साथ ही साथ ए बी और सी डी ये दोनों क्या हैं, डायगोनल्स भी तो हैं, diagonals of quadrilateral A D B C. तो क्वाड्रिलेटरल के डायगोनल हैं और डायगोनल्स आपस में इक्वल हैं, इसीलिए हम कहेंगे कि रेक्टेंगल है। And if quadrilateral has its diagonals of same length, अगर डायगोनल सेम लेंथ के हैं यानी दोनों डायगोनल्स इक्वल हैं, बाइसेक्टिंग ईच अदर, एक दूसरे को कट कर रहे हैं, यानी ए बी और सी डी आपस में एक दूसरे को कट कर रहा है, तो ये क्या होगा, रेक्टेंगल होगा। फिर हम कहेंगे हेंस, इसीलिए जो ए डी बी सी है इज आ रेक्टेंगल, ये एक रेक्टेंगल है। अभी भी ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट नहीं हुआ क्योंकि यहां पर हमको यहां तक हमने कर लिया, कौन सी फिगर बनेगी हमने देख लिया, रेक्टेंगल बनेगी। आगे पूछ रहा है what figure is obtained if the diameters are perpendicular to each other. अगर diameters perpendicular होंगे तो क्या बनेगा, आपको आंसर चेक करना है, यानी रीजन लिखना है, इसीलिए सारा रीजन हम देखो लिखते हुए चल रहे हैं। तो यहां पर फिर से एक सर्किल हम बनाएंगे, लेकिन सर्किल से पहले एक लाइन लिख देंगे। Now if diameters are perpendicular to each other, diameters अगर परपेंडिकुलर है तब क्या होगा, तो इस तरह से एक सर्किल बना लेना है।
फिर आपको डायमीटर बनाना है, कैसे बनाना है मैं बता चुका हूँ कि ऐसे कोई सी भी एक लाइन बना लो। चलिए एक ऐसे बना लेते हैं, ठीक है, बिल्कुल सीधा बना लेते हैं। आप कैसे बना सकते हो, ये हमने एक डायमीटर इस तरह से बना लिया। इसका भी नाम दे देते हैं, जैसे ए बी सी डी तो हम यूज़ कर चुके हैं, तो चलिए ये ई हो गया और ये हमारा एफ हो गया। दो डायमीटर बनाना है तो एक डायमीटर हमारा बन गया, दूसरा डायमीटर कैसा होना चाहिए, परपेंडिकुलर होना चाहिए, यानी 90 डिग्री पे होना चाहिए। अब यहाँ पर शुरू होगा खेल हमारा प्रोटेक्टर का। तो प्रोटेक्टर हम किस तरह से लेंगे, ये जो इसका सेंटर पॉइंट होता है ये हमारे इस सर्किल के सेंटर पे आएगा, ठीक है। ये हमने रख लिया और ये जो इसकी लाइन है, ये जो हमने डायमीटर बनाया उसकी लाइन पे बिल्कुल रहेगी, बिल्कुल इसी पे। यानी कहने का मतलब ये है, यहाँ पर जो आप देख रहे हो एक सेंटर पॉइंट है, ये सेंटर पे रखा जाएगा और ये जो आपकी पूरी लाइन है सीधी जो चली आ रही है, ये आपकी इस वाली लाइन पे आएगी जो आपने डायमीटर बनाया है। ये आ गया। अब देखो ये 90 डिग्री है कि नहीं, ये लिखा हुआ है, तो 90 डिग्री की जो लाइन है यहाँ पर एक पॉइंट हल्का सा बना देंगे, ठीक है, बहुत हल्का सा। अब यहाँ से स्केल लेकर हम इस तरह से कि ये टच रहे इस पे लाइन ड्रॉ करेंगे, यानी ये वाला जो पॉइंट है और ये जो सेंटर है वो इसी स्केल के लाइन में ही रहना चाहिए। तो लाइन हम बनाएंगे, डायमीटर हमारा क्या होता है सरफेस से लेके यहाँ तक, तो बस यहीं तक बनाएंगे। ये बाहर वाला पॉइंट सिर्फ रेफरेंस के लिए था कि कहाँ तक लाइन बनानी है, क्योंकि ये पॉइंट ना होता तो कहीं पे भी हम बना सकते थे ऐसे ऐसे, लेकिन ये हमारा फिक्स हो गया, ये हमारा बन गया। इसका भी नाम रख देते हैं, ये हमारा जी हो गया, ये एच हो गया। अब डायमीटर जैसे ज्वाइन करने हैं, यानी ई और जी को मिला लो, जी एफ को मिला लो, एफ एच को मिला लो, ये सब आपस में मिला लो। अब हमको ये चेक करना है कि ये जो हमारा ई एच एफ जी वाला शेप है, ये कौन सा शेप है। क्वाड्रिलेटरल तो है, देखो चार साइड हमको दिख रही है, लेकिन क्वाड्रिलेटरल कौन वाला है, रेक्टेंगल है कि स्क्वायर है। अब यहाँ पर ई एफ और जी एच ये आपस में इक्वल होंगे क्योंकि ये दोनों डायमीटर है ना, तो यही चीज हमको लिख देना है पहले, ई एफ इक्वल्स है जी एच के because diameter of same circle. आगे लिखोगे इन दिस क्वाड्रिलेटरल, कौन सा क्वाड्रिलेटरल है, E H F G, diagonals are equal, diagonals हमारे इक्वल हैं। डायगोनल कौन से हैं, ई एफ और जी एच, ये हम देख चुके हैं क्योंकि ये डायमीटर भी है सर्किल के और जो हमारा शेप बना है क्वाड्रिलेटरल उसके डायगोनल्स भी हैं, दोनों है ये इक्वल है, साथ ही साथ equal and perpendicular to each other, जैसा कि हमको क्वेश्चन में दिया था, ये परपेंडिकुलर है यानी कि बीच में 90 डिग्री है। Also they are bisecting each other, एक दूसरे को कट कर रहे हैं, ई एफ और जी एच आपस में एक दूसरे को कट भी कर रहे हैं। तो ये सारी कंडीशन अगर पूरी होगी कि एक तो वो क्वाड्रिलेटरल हो, दूसरा उसके जो डायगोनल्स हैं वो बराबर हो, एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो यानी 90 डिग्री पे हो, जैसा कि हम मेजर करके देख चुके हैं प्रोटेक्टर में, और बाइसेक्ट कर रहे हो, कट कर रहे हो, तो ये सारी कंडीशन अगर पूरी होगी तो उस शेप को हम क्या कहेंगे कि वो स्क्वायर है। आप लिखोगे hence E H F G is a स्क्वायर। तो स्क्वायर है। अब स्क्वायर दूसरी तरह से भी आप चेक कर सकते हो। जैसे आप ये स्केल रखो, ये हमारा अगर हम कह रहे हैं स्क्वायर है तो सारे साइड आपस में बराबर होने चाहिए। तो देखो यहाँ से आप मेजर करोगे तो ये समथिंग 4.5 आ रहा है, यहाँ से मेजर करो देखो वही आ रहा है, यहाँ से भी वही आ रहा है और यहाँ से भी वही आएगा, ठीक है। और आपस में 90 डिग्री पे कट कर रहे हैं। तो यहाँ आकर हमारा ये थर्ड वाला आंसर कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर 4 में हमको क्या करना है, एक circle ड्रॉ करना है और पॉइंट मार्क करना है A B C, इस तरह से कि ए क्या होना चाहिए, circle पे होना चाहिए, बी क्या होना चाहिए, इंटीरियर ऑफ circle यानी circle के अंदर होना चाहिए, और सी क्या होना चाहिए, एक्सटीरियर ऑफ circle यानी circle के बाहर। तो चलिए बना लेते हैं। पहला काम आपको circle बनाना है जो कि हम बना चुके हैं। तो कह रहा है ए वाला पॉइंट कैसा है, circle पे है। तो circle पे का मतलब ये जो पूरा हमारा circle बना है इस पर कोई पॉइंट है, कहीं भी मार्क कर लो। जैसे हम यहां मार्क कर लेते हैं इस पॉइंट पे, इसको हम लिखते हैं ए, ठीक है। बी क्या है, इंटीरियर ऑफ circle यानी circle के अंदर है। तो ये जो circle की बाउंड्री इसके अंदर जो पॉइंट होगा कहीं पर भी लग गया तो हम ये बी लगा सकते हैं। जैसे हम यहां लगा देते हैं, ये हमारा बी हो गया। सी क्या है, एक्सटीरियर, ये circle के बाहर, तो ये circle जो बाउंड्री इसके बाहर कहीं पर भी, ये हमने लगा दिया सी। तो ये हमारा आंसर हो गया। अब इस एक्सरसाइज का लास्ट वाला क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 5 देख लेते हैं। Let A B be the centres of two circles of equal radii. देखो हमारे पास दो circle हैं, दो circle हैं यानी circle का अपना सेंटर होगा। एक circle का जो सेंटर है वो ए है, दूसरे circle का जो सेंटर है वो बी है। और ये दोनों circle इस तरह से हैं कि इनके जो radii हैं वो इक्वल हैं, यानी दोनों circle का साइज सेम है। Draw them so that each of them passes through the centre of other. इस तरह से ड्रॉ करना है कि दोनों circle एक दूसरे के सेंटर से पास करें। चलिए इतना काम हम करते हैं, फिर आगे बात करेंगे। अब ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आ जाए तो सबसे पहले एक circle आप बना दो। देखो circle के साइज की तो कोई बात नहीं कर रहा है, इतना बड़ा बनाओ उतना बड़ा बनाओ। हाँ ये जरूर कह रहा है कि दोनों circle के जो साइज है वो सेम है, यानी एक बार आपने जो साइज सेट कर लिया उससे जो circle बना दोगे फिर इस साइज को आपको चेंज नहीं करना, इसी से आपको दूसरा circle बना देना है। सबसे पहले हम एक सेंटर मार्क करेंगे। जैसे चलो हम यहाँ पर इस पॉइंट पे सेंटर मार्क कर लेते हैं, ये हमारा ए है। एक circle उसका सेंटर क्या है, ए है, ये हमको दिया हुआ है क्वेश्चन में। अब इसको रखते हुए हम एक circle बना लेते हैं। तो एक circle देखो हमारा बन गया जिसका सेंटर ए है। अब एक दूसरा circle बनाना है जिसका सेंटर बी होना चाहिए, लेकिन हमको क्या कहा है कि जो हम circle बनाएंगे वो इस ए वाले सेंटर से पास होते हुए जाए और इस ए वाला जो circle है इसका सेंटर उस दूसरे वाले circle के सेंटर से पास होता हुआ जाए, यानी दूसरा circle जिसका सेंटर बी है वो इसी circle पे ही कहीं होगा, कहीं पर भी हो सकता है। अगर मान लो हम यहां पर सेंटर बना देते हैं बी, तो ये बी ए वाले सर्किल से कहाँ पास होके जा रहा है? सर्किल ए बी को टच करते हुए तब जाएगा जब ये बी वाला पॉइंट इसी सर्किल पर होगा, इसकी सरफेस पे कहीं होगा, तो कहीं भी मार्क कर लो। चलिए हम यहाँ मार्क कर लेते हैं, इसका नाम रख देते हैं ये बी है। समझ रहे हो कि नहीं बात कि ये जो सर्किल हम बना रहे हैं ये दूसरे वाले सर्किल के सेंटर से तभी पास हो पाएगा जब उसका सेंटर इसी लाइन पर होगा, इसी सर्किल पर होगा। अब ये बी पॉइंट हमारे सर्किल पे हम कह सकते हैं ये जो सर्किल हमने बनाया है जिसका सेंटर ए है ये बी से पास हो रहा है, और बी क्या है, दूसरे वाले सर्किल का सेंटर है, और सेंटर पे तो हम ये पॉइंटर रखते हैं, तो पॉइंटर रख के हम एक और सर्किल ड्रॉ कर देंगे, दूसरा वाला जो हमको बनाना है। तो ये दोनों सर्किल हमारे बन गए। तो हमको दो सर्किल बनाने थे, एक का सेंटर ए हो दूसरे का बी हो, ये हमने बना लिया। हर एक सर्किल दूसरे के सेंटर से पास हो, जैसे ये ए वाले सेंटर का जो सर्किल है ये देखो बी वाले से पास हो रहा है, और बी वाला जो सर्किल हमारा बनना है वो ए वाले से पास हो रहा है, ए से पास हो रहा है, ठीक है। तो दोनों एक दूसरे के सेंटर से पास होना है कि नहीं। ऐसा करने के लिए हमने क्या किया, पहले एक सर्किल बना लिया, उसके बाद उसी सर्किल पर हमने उसकी सर्किल की जो सरफेस है उसी पर कहीं हमने बी मार्क कर लिया। अब जैसे मैंने यहाँ बनाया ना, आप यहाँ बना सकते थे, यहाँ बना सकते थे, यहाँ पर कहीं पर भी बना सकते थे। तो वहां सेंटर मार्क कर लिया और वहां से हमने दूसरा सर्किल ड्रॉ कर लिया। अब आगे हमसे क्या कह रहा है, let them intersect at C and D, यानी ये दोनों सी और डी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगे, एक दूसरे को कट करेंगे। अब एग्जामिन करना है कि क्या ए बी और सी डी ये दोनों राइट एंगल्स हैं। देखो एक इस पॉइंट पे कट कर रहा है, इसको हमने सी मान लिया, एक इस पॉइंट पे कट कर रहा है, इसको हमने डी मान लिया। आगे ए बी और सी डी की बात कर रहा है, यानी ए बी एक तरह का लाइन सेगमेंट होगा, ये हमने इसको मिला दिया तो ए बी बन गया, और इसको हमने मिला दिया तो ये हमारा सी डी बन गया। तो क्या ए बी और सी डी आपस में 90 डिग्री बना रहे हैं? प्रोटेक्टर से हम चेक कर लेंगे। यहाँ पर देखो सेंटर पॉइंट पे हम रखेंगे, देखो ये 90 डिग्री बनना है यहाँ इसके बीच में, यानी ये जो हमारा है ये 90 डिग्री तो बनना है कि अगर ए बी वाली लाइन पे हम इस प्रोटेक्टर को रखें तो जो हमारा सी डी है, देखो सी ये 90 डिग्री पे बनना है ऊपर। इस चीज़ को हम क्वाड्रिलेटरल बना के भी चेक कर सकते हैं। कैसे करेंगे चलिए मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ए और सी को आपस में ज्वाइन कर दो इस तरह से, सी और डी और डी और बी और सी बी सब आपस में ज्वाइन कर दो। तो देखो ए डी बी सी एक तरह का क्वाड्रिलेटरल हमारा बनना है, चार साइड इसके हैं, तो यही हम लिख लेंगे, चाहे आप साइड में लिख लो या नीचे लिख लो। तो चलिए मैं साइड से ही लिख देता हूँ। Here A D B C is a quadrilateral where, जहां पर जो आपका ए डी है वो बराबर होगा ए सी के। देखो सेंटर से सर्किल के सरफेस पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे, वो रेडियस कहलाएगा ए डी, और यहाँ से लेके यहाँ तक ये भी एक रेडियस है, तो दोनों रेडियस आपस में बराबर हुए। इसका रीजन भी आप लिख दोगे बिकॉज, सॉरी बीच में कैमरा बंद हो गया था, तो मैं ये बता रहा था कि ए डी क्या होगा, ए सी के बराबर होगा, यानी ए डी और ए सी आपस में बराबर होंगे क्योंकि ये उस सर्किल के रेडियस है जिसका centre A पे है, यानी ये हमारा सर्किल है, इसका सेंटर ये ए है, तो ए सी और ए डी आपस में बराबर होंगे। इसी तरीके से ये वाला सर्किल, इसका सेंटर बी है, वहां से देखो तो ये बी सी और बी डी ये रेडियस है, तो ये दोनों आपस में इक्वल है। अब ये चीज हमको दी हुई है क्वेश्चन के अंदर कि दोनों जो सर्किल है उनके रेडियस बराबर है, तो ये चीज हम लिख लेंगे। Radius of both the circles are equal, दोनों सर्किल के जो रेडियस है वो बराबर है, यानी ए डी और ए सी ये ए वाले सर्किल के रेडियस हैं, बी सी और बी डी बी वाले सर्किल के रेडियस हैं, और दोनों सर्किल के रेडियस बराबर हैं। कहने का मतलब ये है कि जो हमारा ए डी है वो बराबर होगा ए सी, वो बराबर होगा बी सी, वो बराबर होगा बी डी के। पहले आप लगा लेना देयरफॉर, इसीलिए तो ये जो हमारा क्वाड्रिलेटरल था इसके सारे साइड बराबर हो गए, A C, A D, B D, B C सब बराबर हो गए, तो चारों साइड हमारे बराबर हो गए, इसीलिए हम कह सकते हैं ये क्या है, एक रोम्बस है, क्योंकि रोम्बस में ही होता है कि चारों साइड उसके बराबर होते हैं। तो आप लिखोगे hence quadrilateral A D B C is a rhombus, ये एक रोम्बस है, और रोम्बस के जो डायगोनल्स है वो आपस में 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करते हैं। तो रोम्बस है, इसका मतलब ये जो डायगोनल्स होंगे सी डी और ए बी ये 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करेंगे। तो कॉमा लगा के आप लिखोगे diagonals bisect each other at 90 degree, तो रोम्बस के जो डायगोनल्स है वो आपस में 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करते हैं, इसीलिए हम कह सकते हैं हेंस जो लाइन सेगमेंट हमारा ए बी है और जो लाइन सेगमेंट हमारा सी डी है वो क्या होगा, आर एट राइट एंगल्स। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर 5 का पूरा आंसर हो गया। इस तरह से आपको ड्रॉ कर देना है, इस तरह से आपको रीजन लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ आकर ये हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाती है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए। उसके बगल में एक बेल का आइकन होगा, उसको दबा के ऑल पे क्लिक कर देंगे तो जब भी नई वीडियो आएगी आपको मैसेज आ जाएगा। मैंने चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट बनाई है, जिस चैप्टर की वीडियो आपको देखनी है उस चैप्टर वाले लिंक पे आप क्लिक करोगे तो वहां से आप देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए हुए हैं, ना मिले तो मुझे कमेंट कर देना, मैं आपको सेंड कर दूंगा। Okay, thank you.